तेक बिना ब्रेक डाउम्लोड ताक अप इस स्टेशन से दो साल बाद चली ट्वीन की तस्वीरों को हर कोई अपने मुबाइल कैमरों में कैयद कर लेना चाहता था ट्वीन चलने के बाद लोगों ने अपने खुशी का इज़़ार किया निस्चित तोर पे सुपोल वासों के लिए आज शुनष्चित अवसर प्राफ्त होआ है क्योंकि बहुत इनों से बरसों से ट्रेन लगातार बंद थी सुपोल की बंद से बदतर हालत थी आज बहुत खुशी और हरस उल्लास के साथ स्पॉल भासी आज इस एतिहासिक दिन को वितार है और मज़दूर जो काफी बाहर जाते हैं हमारे पिहार से खासकर करके स्पॉल जिले से जो लोग बाहर जाते हैं वो ट्रेन से बंचित थे लेकिन आज उनको बहुत ही सुभाग है कि यहां से अब ट्रेन चलेगी स्टेशन पर लोगों की भीड को देखकर एक नजर में लगा, मानो कोई मेला लगा हो प्रशासन द्वारा दोपहर बारह बज़े सुपॉल स्टेशन पर उद्खाटन समारो का आयोजन किया गया जिसमें रेल अधिकारी सही सुपॉल सांसत पिहार विधान परिशत की कारेकारी रिस नभापती रेलवे की DRM अशोक महेश्वरी ने हरी जंडी दिखा कर पैसेंजर ट्विन का शुभारम किया सुपॉल सहर सा रेलखन पर फिर से ट्विन की सीटी लोगों को रहा देने वाली है देलवे की DRM ने कहा कि सिगनल सिस्टम और याड डेवलप्मेंट में तो अभी समय लगेगा साथी उन्होंने ड्यूट्री जाने वाले लोगों के लिए सुबह में एक ट्रेंज शुरू करने की बात करें यहाँ पर अभी सिगनलिंग सिस्टम और पूरा याड डेवलप्म करना पड़े है जिसमें समय लगेगा तो वो जब प्रक्रिया पूरी हो जाएगी जैसे कि अभी गड़ बरवारी में आपने देखा आप हो गई है पूरा पूर्ण सिगनलिंग सिस्टम और पूरी लाइने मिल जाएगे उसके बाद समचित ट्रेंज संचानल ना जाएगा लोग तो आज कापी खूर से लेगी शिकायत है लोगों की जो जो भी ट्रेंज का परिचालन का समय दिया दिया है वो लिए उसके लिए यह बेजा हुआ है इड़्वाटर में है जिसमें हम चाहते है कि एक ट्रेंज जो है सुबह के इस वक्त पे जल्दी से यहां पे आए करता हूं उनका अथक प्रियास रहा है और मैंने आज के मिटिंग के बाद्यम से भी जनता की ओर से अपनी ओर से मैं मांग भी क्या हूं जो हमारे इस सुपोल जिला से तीन अवर सी ट्रेंज मिले जिसमें कलकता के लिए एक हाटी बजा रहे एक आपको यहां से गरीब रत जो दिली जाती है अग तीसरा रात में जो 11 सार्शा से खुलती है उसको एक्स्टेंड कर दिया जाए सुपोल तक और जब यह आगे आपको सराइगर तक होगा तो वहां तक होगा ही तो यह मुझे उबीद है जो इस मांग को रेल्वे प्रसासन अबस ही इससे शुक्रित कर करेंगी और खासकर के इसमें कुछ प्रक्रिया है प्रक्रिया आई यह है जो जो दियारेम सेज़र है उनके हाथ में नहीं है वह रिकॉमेंट कर सकते हैं यह बोट के मातात पर आता है और बढ़ने मिनिस्टर बहुत हुंद है सुपोज जिला से उनका आशिर्वाज सुप लबब दो साल बाद इस स्टेशन से पहली ट्रेइन की चलने पर ड्राइवर ने भी खुशी ज़ता है इस रेलखन पर 25 दिसंबर 2016 से फुईन सेवा बंद थी फुईन परी चालन बंद कर बड़ी रेल लाइन में परिवर्तित करने का काम किया जा रहा था लंबे समय के बाद सुपाव से रेल का परिचालन शुरू होने से स्थानी लोग बेहत खुश है सुपाव से रामचंद्र महता बिहार तक